हेलो दोस्तो मेरा नाम है मंटू और आप देखरें मंटू ओनलाइन चैनल आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको आधार कार्ड चेंज कराना है अधार कार्ड में आपको एड्रेस चेंज करानी है तो आपको सपोर्टिंग में क्या कर डॉकॉमें होना चाहिए इन में से कोई भी एक डॉकॉमेंट होगा तो आपका जो है आधार कार्ड में एड्रेस इजिली चेंज हो जाएगा तो चलिए सबसे पहले मैं बता जेता हूँ आप कैसे करा सकते हैं तो यहां पर पहले नंबर पर है अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आप बेंक के पासबुक से जो है आप उसको चेंज करा सकते हैं और बेंक से भी चेंज करा सकते हैं और यहां पर अगर आपके पास रासन कार्ड है चोथे नंबर पर रासन कार्ड है तो आप रासन कार्ड से भी चेंज करा सकते हैं और यहां पर पासबें नंबर पर है आप आपका अगर water id card है तो आप water id card से भी आप आधार card में address change करा सकते हैं, address change कराने लिए आपके बहुत सारे document है, इनमें से अगर कोई भी एक हो आपके पास तो आप उससे बहुत ही आसानी से change करा पाओगे, यहाँ पर आपके पास कोई भी government photo id card है, जिसमें की address भी छपा हुआ ह सारा कुछ issue है, government के इसमें महर लगी है, तो आप उससे भी आप करवा सकते हैं, और उसके बाद आपके पास अगर telephone bill है, जो की आपके नाम से है, तो आप उसमें आपका address पूरा डला हुआ है, तो आप उससे जो है, अधार card में address change करा सकते हैं, अगर आपके पास electric bill है, तो आप उससे चला, change करा पाओगे, अगर आपके पास जो है, बिजली का bill है, तो उससे आप change करा पाओगे, यहाँ पर और और भी कई सारे चीजे हैं, यहाँ पर अगर आपके पास जो है, pension card है, उसमें आपका address डला हुआ है, तो आप इन में से कोई भी एक document आपके पास है, तो आप कोई आधार card ने easily address change करा पाओगे, और इस वीडियो में मैं आपको सारी चीजे mention कर दी है, कि कोई भी आपको दिखत नहीं होने वाली, अगर इसमें आपको जो भी document यह में से आपके पास एक भी document है, तो आप बहुत ही आसानी से change करा सकते हैं, इसी तरह की वीडिय प्रूमेट अपकलेई पाइ